हैलो प्यारे बच्चों मैं है गुलोसन खान हम लेकर के आँ हैं आप सभी रुक लिए क्लाश 10 से सम्मंदित कुछ प्रसन इससे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ एक थौर्ट विचार मेरा क्या है अपनी जमी अपना आकास पैदा कर अपना नया एक इतिहास पैदा कर मांगने से जिन्दगी कम मिलती है ऐए मेरे दोस्त मांगने से जिन्दगी कम मिलती है ऐए मेरे दोस्त अपने हर कदम में नया एक विस्वास पैदा कर अपने हर कदम में एक नया विस्वास पैदा कर जैसे जानते हैं बच्चों इस समय ज्यादा दिन नहीं रहे गया बोर् आपको सिर्फ किसके दौरा मिलेगा बाई गुलेसन खाने के दौरा मिलेगा जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टन कोशन हैं तो अगर आपने अभी तक पढ़ाई जारी नहीं रखिया है तो एस्टरी गोर्चन को जरूर अपना ये क्योंकि मैंने आपके लिए ये वीडि दा फॉलोविंग निमलिखित के मान गयाद कीजी ऐसे प्रसंट जो दिये गए हैं इसमें से एक नमबर एकदम पका है आए गवेटा एक नमबर कोशन हमें से दिया जाता है तो पहला आप्शन को क्या करना है आपको के सामने राइट कर रहे हैं लिखा हुआ है पहला आप् कम्पलिमेंटरी सम पूरा कोण यानि पूरा कोण का योग लगाना है आपका बेटा जब दो कोणों को जोडने पर जब दो कोणों को जोडने पर 90 के बराबर होता है तो उसे कहते हैं पूरा कोण का योग सम आप कम्पलिमेंटरी पूरा कोण का योग पूरा कोण का योग और फार्मुला वहाँ पर होता है, ये दोनों एक दुसरे के अपोज होते हैं, विप्रीत होते हैं साइन नभिमान सीटा कॉस सीटेक बरावर होता है कॉस नभिमान सीटा साइन सीटेक बरावर होता है अब परिवतन आपको कहा करना है, निमेरेटर में या डिनोमेरेटर में यानि उपर करना है या नीचे करना है तो अगर हम उपर परिवर्वतन करेंगे तो अगर 36 को हम लिखेंगे तो 90 क्या करेंगे 54 को घटा कर लिखेंगे अगर मुझे 54 में परिवर्वतन करना है तो 36 को 90 से घटा कर लिखेंगे तो ऐसे हैं लिखेंगे अब हम परिवर्दन में उपर करेंगे तो साइन 90 मानस जो नीचे दिया गया 54 को घटाएंगे अपान में कॉस चावर में कोई परिवर्दन नहीं करेंगे और साइन 90 मानस थीटा किसके बार हो था कॉस थीटा और थीटा के बार भी यहां 54 डिग्री है तो यहाप पर आ जाएगा कास 54 अपान में कास 54 कास 54 वन्जा कॉट 50 मत्तब कास 54 वन्जा कास 54 आ गया एक बार में इसका क्या हो गया आइंसर आ गया बेटा एक आई हो आपको पहला कोईशन मैंने बताया एस्टेडी ग्रोथ के द्वरा पहला कोईशन मैंने आपको बताया बहुत अच्छा लगा होगा समझ में भी आया होगा चलिए इससे प्रकार से हम दूसरे आप्टन को सॉल्प करके बता रहे हैं जहें जानते हैं प्यारे बच्चों यहाँ पर कोईशन नमबर मेरा दूसरा जो था लिखा हुआ है सिक 81 अंस अपान में कॉसिक 9 अंस यह दिया गया है इंगलिस में सिक 81 डिग्री अपान में कॉसिक 9 डिग्री 81 और 9 को अगर हम आइड करेंगे तो आ जाएगा 90 तो इसमें अगर हम उपर पर्दून करेंगे तो 90 से क्या करेंगे हम 9 को सब्देट करके लिखेंगे तो फार्मला यहाँ पर फिर इसका होता है शेक 90 अमानस का थीटा इकल टू कॉसिक थीटा होता है और अगर मुझे कॉसिक में पर्दून करना है तो कॉसिक नव् grep 5 थीटा शेक थीटा के होता है यह आपके सामने फार्मला रेट कर दिया गया है अब यहाँ पर हम लिखेंगे शेक यहाँ पर आगया कॉसिक 9 दिगरी शेक 90 से किसके वहरा होता है कॉसिक थीटा को होता है तो यहाँ पर आया कॉसिक 9 डिग्री अपान में कॉसिक 9 डिग्री ये दोनों ऊपर और नीचे बराबर होने पर जैसे 2 अंजा 2 होता है वो ऐसे कॉसिक 9 अपान कॉसिक 9 इसकोल टू 1 इसका भी कहा हुआ एंसर हो गया आई हो आपको जो दूसरा अफसन दिया गया है इसको आप अल्रेडी कर लेंगे यहाँ पर आपको क्या करना है लिखना है 10 90 मानस सोरी आपको यहाँ लिखना है कॉट 90 मानस 72 और अपान में 10 72 अपकॉट 90 मानस टीट होता है 10 10 क्या होगा कैंसिल हो जाएगा इसको आपके इसका एंसर कितना आएगा चलिए अगला कॉशन क्या कर रहा है मेरा जहे जानते बच्चों मेरे सामने बहुत प्यारा क्वशन दिया गया है आपके जो है क्कॉस्च्र 2003 अपान कोश्श असे करना है सिद्ध करना है साय थिटा अपान कोश्षी नवेदी इन सीटा प्लस से 9 दिमान थिटा अपान कॉसिक थिटा एकल टू के लाना है दूसरा ओप्षन है कॉट चैलिसंस अपान टैन पचास संस मानस कॉस पैंटिसंस अपान टू साइन पच्परंस बराबर में वर्णबाई टू के लाना है आपने कोश्चन को पढ़ लिया चलिए वेटा पहला जो करना है राइट कर लेना है ले चस में लेटर तो यहांपर हमें लिखना है सान थीटा अपान में आजाएगा क्यक्स नब्वय-30 चिटा चिन PALA में कोई परवर्ण क्यक्यकों कोई एंगल नहीं है लेकिन यहाँ पर साइन यह जो फार्मूला होता है कास नबे मान सीटा इस से पहले हम बनता चुके हैं इस से पहले हम बता चुके हैं कास नबे मान सीटा जो होता हो साइन थीटा के होता है प्लस सिक नबे मान सीटा जो होता है कौसिक थीटा होता है कौसेक ठीटा अपान मैं कौसेक ठीटा इसको डिवाइट करने पिसके वह लू हो जाएगी इसके वोन कोंगो हो जाएगी और यहांप प्लस का चिन है तो वन और वन मिल करके कितना हो जाएगा हो यह इसका इंसक्ल आ गया और I hope आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा चलिए बच्चों उसी प्रकास मेरा दूसरा आपसन क्या कह रहा है दूसरा आपसन मेरा कह रहा है कि मेरा दूसरा आपसन दिया गया है कार 40 संस अपान 10 पचास संस माइनस कास 35 संस अपान 2 साइन पचपनस जो equal है वो 1 by 2 के है इसमें भी मुझे आर एचस में राइड कर लेना है आर अर एचस में दिया गया है कार 40 संस अपान 10 पचास संस मानस का कास 35 संस अपान में 2 साइन पचपनस ये दिया गया है अब परिवर्तन में मुझे ऊपर करना है नीचे करना है तो उपर हम परदून कर रहे हैं लेकिन काट 90 मानस का 50 अगर घटा दियो 40 के बराबर है यानि मुझे पूरा कोडम तोल लेना है तो यहाँ फार्मूला गया काट 90 मानस थीटा 10, 50 अंस यह ऐसे का ऐसे रहेगा मानस उपर परदून करेंगे लेकिन यहाँ कास 90 मानस का 55 अपां टू साइञ 55 अंस 90 में से 55 गया 35 ये एंगल इसके बराबर है बट यहाँ फार्मूला होता कास 90 मान थीटा साइञ थीटा के ये वाईल्यीश के क्या होगी बराबर होगी तो काट 90 मान थीटा होता टैन थीटा 10 पचास अंश अपन में 10 50 अंश चिन मानस का यहां पर आजआएगा साइन 55 अपन में 5 पच्पन के इसकी वैल्यू काट जयेगी यहाँ 2 था तो यहाँ पर 1 आजाएगा इसको आगे मिसल पर करके बता रहे हैं यहाँ पर 1 बज़ गया टू इसके पूरी वाइल वन हो गए उपर और पान में क्या है टू इसके निचे एक माने क्रॉस मल्डिप्लाइए करेंगे टू वन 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 अपान टू टू में से वन गया वन अपान टू यह आ गया और एचेस जो मुझे सिद्ध करना था I hope मेरे दोरा आपको यह question बताया गया बहुत ही प्यारे तरिके से बताया गया है मेरे बच्चों अगर आपने मेरे वीडियो को देखा अभी तक आगर आपको समझ में आया हो अगर आपने मेरे question को देखा अच्छा लगा हो अभी तक like नहीं किया तो like कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज्यादा ज्यादा share कर दीजिए मुझे आपका प्यार चाहिए आपका support चाहिए आपका सहायता चाहिए अगर आप लोग मेरे सहायता करेंगे तो मैं भी एक अच्छा platform तयार करके आप लोगों को रोज ऐसे जाए दिन मैं पढ़ाने के कोशिद करूँगा